जय हिंद, आप सभी का Rojgar Tv में स्वागत है। अगर आपके अकाउंट में अभी तक mukhymantri maiya samman yojana का पैसा नहीं आया है तो आप लोग क्या करेंगे, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिए, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, बहुत कोई के अकाउंट में एक हज़ार रुपया आ गया है और बहुत कोई के अकाउंट में अभी तक एक हज़ार रुपया नहीं आया है। तो क्या आप लोगों को एक साथ दो हज़ार रुपया मिलेगा? इसके ऊपर भी अभी हम लोग बात करेंगे। और अगर आपके अकाउंट में अभी तक पैसा नहीं आया तो क्यों नहीं आया है और आप लोग क्या करेंगे जिससे आप लोगों के अकाउंट में पैसा आ जाए। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि माननीय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी ने अपने ट्विटर अकाउंट में ट्वीट करके बोले हैं। वही चीज़ यहाँ पर मैं आप लोगों को बताऊंगा और साथ ही साथ पेपर में जो अपडेट आया है, अपडेट को भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। देखिए, सबसे पहले ना हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि अभी तक किस किस जिला में पैसा का वितरण हुआ है, किस किस जिला में पैसा बांटा गया है। आप देखिए, सबसे पहले जो पैसा बांटा गया हमारा लातेहार, पलामू और गढ़वा में बांटा गया। इसके बाद आप देख लीजिए 24 अगस्त को जो पैसा बांटा गया था रामगढ़, हजारीबाग, चतरा, कोडरमा, गिरिडीह, धनबाद और बोकारो में बांटा गया। मतलब इन जिलों में पैसा का वितरण होता है 24 अगस्त को। इसके बाद आप देखिए 27 अगस्त को, 27 अगस्त को कहाँ कहाँ पैसा बांटा गया तो गोड्डा, देवघर, दुमका, जामताड़ा, साहिबगंज और पाकुड़। 28 अगस्त को पैसा बांटा गया सरायकेला खरसावां, पूर्वी सिंहभूम और पश्चिमी सिंहभूम। और ये आप देख सकते हैं 4 सितंबर यानी कि आज, 4 सितंबर यानी कि आज, आज कहाँ कहाँ किस किस जिला में पैसा बांटा जाएगा तो आप लोग देख लीजिए। आज बांटा जाएगा रांची, खूंटी, सिमडेगा, गुमला और लोहरदगा। तो इन जिलों में आज पैसा का वितरण होने वाला है। अगर आप लोग देखेंगे ना तो देखिए पेपर में अपडेट आया हुआ है कि आज जो है, आज 70 करोड़ रुपया बांटा जाएगा। आज कितना रुपया बांटा जाएगा तो 70 करोड़ रुपया बांटा जाएगा। तो आज शाम तक आप लोगों को इंतजार करना है, देख लेना है कि आपके अकाउंट में पैसा आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। अगर आपके अकाउंट में आज शाम तक पैसा नहीं आता है तो कल तो आप लोगों का शिक्षक दिवस है, कल छोड़ दीजिए। आप लोग क्या करिए, परसों यानी कि 6 तारीख को, 6 तारीख को सबसे पहले आप लोग बैंक चले जाइए। और बैंक जाने के बाद आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों का जो बैंक अकाउंट है, आप लोगों का जो पासबुक है, उसको सबसे पहले आप लोग अप टू डेट करा लीजिए, जिससे आप लोगों को पता चलेगा कि आपके अकाउंट में पैसा आया है या फिर नहीं आया है। और आपके पास जितना भी अकाउंट होगा, जितना भी अकाउंट होगा, जैसे किसी किसी व्यक्ति के पास स्टेट बैंक का, बैंक ऑफ इंडिया का, इलाहाबाद बैंक का, पंजाब नेशनल बैंक का, बैंक ऑफ बड़ौदा का, मतलब 2-3 अकाउंट होता है। तो आप क्या करिए, हर एक अकाउंट को अप टू डेट करा लीजिए, हर एक पासबुक को अप टू डेट करा लीजिए। ऐसा भी हो सकता है कि इस पासबुक में नहीं आया है, आपके दूसरे अकाउंट में आ गया है।
तो आप हर एक अकाउंट को अप टू डेट करा लीजिए। और बहुत बार ऐसा भी होता है कि मोबाइल में मैसेज नहीं आता है लेकिन पासबुक में पैसा आ जाता है। तो पहला काम आप लोगों का यही रहेगा कि बैंक अकाउंट का जो आप लोगों का पासबुक है उसको अप टू डेट करा लीजिए। और अगर आपको लगता है कि नहीं आपने सब कुछ सही सही भरा है, सब कुछ फॉर्म भी आपने सही से भरा है, आप लोगों का बैंक अकाउंट में भी किसी भी प्रकार का कुछ भी दिक्कत नहीं है, आधार कार्ड लिंक है, बैंक अकाउंट चालू है, तब भी अगर पैसा नहीं आ रहा है तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कि अभी तक अगर आपके अकाउंट में पैसा नहीं आया है तो आप लोग क्या करेंगे। देखिए आज के पेपर में जो अपडेट आया हुआ है और हेमंत सोरेन जी ने जो ट्वीट किया है, अगर आप लोग देखेंगे ना तो अभी तक लगभग 48 लाख फॉर्म भरा जा चुका है। 48 लाख फॉर्म भरा जा चुका है और 48 लाख में से 48 लाख में से 45 लाख फॉर्म को अप्रूव्ड किया गया है। मतलब ये अप्रूव्ड है, मतलब ये जो 45 लाख को जो अप्रूव्ड किया गया है इसमें पैसा पक्का ही आएगा, पक्का पैसा आएगा, पक्का, एक दो दिन आगे पीछे होगा लेकिन पक्का पैसा आएगा। एकदम आप लोग निश्चिंत रहिए कि आप लोगों का पक्का पैसा आ जाएगा। लेकिन जो 3 लाख जो फॉर्म है, 3 लाख के बारे में अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है। ये जो 3 लाख फॉर्म है इसको या तो पेंडिंग में रखा गया है या फिर इसको रिजेक्ट कर दिया गया है। मतलब हो सके ये जो 3 लाख फॉर्म है इसमें से धीरे धीरे अभी प्रोसेसिंग हो रहा है, अभी काम चल रहा है, हो सके 3 लाख में बहुत फॉर्म को अप्रूव्ड कर लिया जाए और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ फॉर्म को अप्रूव्ड नहीं किया जाए। अब यहाँ पर ये जो 3 लाख फॉर्म है तो इसमें हो सकता है कि किसी भी प्रकार का कुछ गलती हुआ होगा, तो गलती अगर हुआ है तो आप लोग क्या करेंगे, क्या आप लोग दोबारा से फॉर्म को भरेंगे, आपको क्या करना है? तो देखिए मान के चलिए कि अगर आपका फॉर्म गलत भरा गया है तो आप दोबारा से फॉर्म नहीं भर सकते हैं, आप दोबारा से फॉर्म नहीं भर सकते हैं, दोबारा से फॉर्म नहीं भराया जाएगा, बल्कि आपने जो फॉर्म भरा था, आपने जो फॉर्म भरा था उसी में आप लोगों का क्या होगा, सुधार होगा। सुधार करने के लिए लिंक दिया जाएगा। आप मुख्यमंत्री maiya samman yojana का जो आप लोगों का ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर जाकर किसी भी सीएससी सेंटर या फिर प्रज्ञा केंद्र से आप लोग क्या कर सकते हैं, सुधार करवा सकते हैं। जो एक बार फॉर्म भर दिए हैं, जो एक बार फॉर्म को भर दिए हैं वह दोबारा फॉर्म नहीं भर सकते हैं। वे सुधार करवा सकते हैं लेकिन फॉर्म नहीं भरवा सकते हैं। ये चीज़ आप लोग जान लीजिए। दोबारा फॉर्म नहीं भरा जाएगा, बल्कि आप उसमें सुधार करवा सकते हैं। कोई सा भी कुछ भी आपका गलती हुआ है उस चीज़ का आप लोगों का सुधार हो जाएगा। तो इस चीज़ को आप लोग देख लीजिए। और एक चीज़ अगर आप लोग देखेंगे तो देख लीजिए, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने पेपर में क्या कहा है, पेपर में क्या अपडेट आया हुआ है, इस चीज़ को मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देख लीजिए ध्यान से क्या है।
सीएम ने कहा कि जिन बहनों के आवेदन में कुछ त्रुटियां हैं उन्हें भी सरकार आपके द्वार कैंप के माध्यम से दूर किया जा रहा है। एक्चुअल में यहाँ पर ये बात जो है ये उतना सही नहीं है, क्योंकि अभी मुख्यमंत्री maiya samman yojana का जो ऑफिशियल वेबसाइट है ये अभी खुल नहीं रहा है, अभी इस वेबसाइट के ऊपर काम चल रहा है, ये वेबसाइट अभी वर्क नहीं कर रहा है। हो सके कि अगर आपको लगता है कि नहीं आपका पैसा नहीं आया है तो आप क्या करिए, एक ऑफलाइन फॉर्म, एक जो ऑफलाइन फॉर्म है ना, ऑफलाइन फॉर्म को आप लोग ज़रूर भर दीजिए। maiya samman yojana का जो ऑफलाइन फॉर्म आता है उसको भर कर क्या करिए, आप एक बार जमा दे के रख दीजिए। मेरे बात को ध्यान से सुनिए, ये काम आप लोगों को पक्का करना है, ये काम आप लोगों को एकदम पक्का करना है। अगर आपके अकाउंट में पैसा नहीं आया है, अगर आपके अकाउंट में पैसा नहीं आया है तो जो मुख्यमंत्री maiya samman yojana का जो पैसा है अगर नहीं आया है तो आप क्या करिए, जो आपकी सरकार आपके द्वारा जो योजना है उस योजना में क्या करिए, एक आप लोग ये जो ऑफलाइन वाला जो फॉर्म आता है आपको जो मिला था उस फॉर्म को लीजिए और फिर से एक बार जमा कर दीजिए। ये काम आप लोग जरूर कर दीजिएगा, जिससे क्या होगा कि अगर आपका फॉर्म में कुछ गलती भी हुआ होगा, जब पोर्टल खुलेगा तो उस समय उस चीज़ को सुधार दिया जाएगा और आप लोगों के अकाउंट में पैसा भेज दिया जाएगा। अगर आपको अभी तक पैसा नहीं मिला है और अगर आपको लगता है कि आपने फॉर्म में कुछ गलती भरा है तो आप इस चीज़ का सुधार करवा सकते हैं और जितना जल्दी हो सके करवा लीजिए। ऐसे अभी ऑनलाइन वाला जो वेबसाइट है खुल नहीं रहा है तो आप अभी ऑफलाइन वाला फॉर्म जमा कर दीजिए। ये चीज़ हो गया। अब आप आगे देखिए, देखिए जैसे ही आप लोग वेबसाइट को खोलेंगे ना, मुख्यमंत्री maiya samman yojana का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, जैसे ही आप लोग उसको खोलेंगे तो कुछ इस प्रकार का लिखा हुआ आ रहा है। देख सकते हैं कि वेबसाइट अंडर मेंटेनेंस, मतलब इस वेबसाइट के ऊपर अभी काम चल रहा है, वर्क हो रहा है, इसीलिए इस वेबसाइट को अभी फ़िलहाल अभी इसको बंद कर दिया गया है। और देखिए जैसे कि अपडेट आया था, ये जो मुख्यमंत्री maiya samman yojana का जो फॉर्म है ना, इसको आप लोग कभी भी भर सकते हैं, कभी भी भर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि डेट पार हो गया आप भर नहीं सकते हैं, भाई कभी भी भर सकते हैं। अगर आपने फॉर्म को नहीं भरा है तो आप जब मन चाहे तब भर सकते हैं। अगर ऐसा भी कोई कैंडिडेट होगा जिसका भी एज 21 साल नहीं हुआ है, 21 साल नहीं हुआ है, तो जब वो 21 साल के हो जाएंगे तब भी वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। ये भी चीज़ है। बस अभी थोड़ा सा वेबसाइट बंद है, लेकिन जैसे ही खुलेगा तो आप लोग भर सकते हैं। इसके बाद देखिए एक जो आप लोगों के मन में जो क्वेश्चन है और जिसका हम लोग बात करेंगे, क्या है कि एक साथ 2000 रुपया मिलेगा, ये बात सही है या फिर गलत है? ध्यान से सुनिए। देखिए पंद्रह सितंबर, पंद्रह सितंबर से क्या होने वाला है हमारा, पंद्रह सितंबर से हमारा दूसरा किस्त का पैसा आना शुरू होगा। पंद्रह सितंबर से दूसरा किस्त का पैसा आना शुरू होगा।
अगर 15 सितंबर से पहले आपके अकाउंट में पैसा आ जाता है तो अच्छी बात है, और अगर दूसरा किस्त का जब से ही शुरू हो जाएगा तो जहां तक उम्मीद है कि एक साथ आप लोगों को 2000 रुपया नहीं मिलेगा, एक साथ आप लोगों को 2000 रुपया नहीं मिलेगा, एक साथ 2000 रुपया नहीं मिलेगा, बल्कि आपको जब भी पैसा मिलेगा एक ही किस्त का पैसा मिलेगा, एक ही किस्त का पैसा मिलेगा। इस बात को आप लोग जान लीजिए, जब भी आप लोगों को पैसा मिलेगा एक ही किस्त का पैसा मिलेगा, एक साथ आप लोगों को दो किस्त का पैसा नहीं दिया जाएगा। अगर मान के चलिए जैसे कि अभी जो पैसा बांटा जा रहा है, अभी अगस्त महीना का पैसा बांटा जा रहा है, अगस्त महीना का 1000 रुपया अभी बांटा जा रहा है। अगर आपको अगस्त वाला पैसा मिल जाता है तो अच्छी बात है, और अगर ये नहीं मिलता है तो फिर आपको ये वाला नहीं मिलेगा। हो सके कि आपको सितंबर वाला 1000 मिल जाए, सितंबर वाला 1000 मिल जाए, ऐसा होगा, ऐसा होगा। एक साथ किसी को भी 2000 रुपया नहीं मिलने वाला है। अगस्त का पैसा आपको जो है, अगस्त का जो पैसा है आप लोगों का, ये पहली किस्त का पैसा है, तो पहली किस्त का जो पैसा है पहली किस्त के समय ही बांटा जाएगा, और दूसरी किस्त का जब शुरू होगा तो उस समय पहली किस्त का पैसा नहीं बांटा जाएगा। इस चीज़ को आप लोग ध्यान से सुन लीजिए। जैसे अभी अगस्त का पैसा बांटा जा रहा है तो कभी अगस्त का ही पैसा बांटा जा रहा है, ठीक है। और जब सितंबर का शुरू हो जाएगा तो उस समय केवल सितंबर का ही बांटा जाएगा, फिर अगस्त का पैसा नहीं बांटा जाएगा। तो मैंने आप लोगों को जो काम बताया जितना जल्दी हो सके आप लोग करिए। ये जो आपकी सरकार आपके द्वारा योजना है, अगर आपके अकाउंट में पैसा नहीं आया है तो एक बार आप लोग उस ऑफलाइन फॉर्म को भर लीजिए और एक बार दोबारा से आप लोग उसको जमा दे दीजिए, फिर आप लोगों का उसमें सुधार हो जाएगा और फिर आप लोगों के अकाउंट में पैसा आना शुरू हो जाएगा। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर करें। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।